कि सात्यों नए कुरुसिस उधारों को लेकर तीसरा बहुत बड़ा जूट चल रहा है फार्मिंग एग्रिमेंट को लेकर देश में फार्मिंग एग्रिमेंट का कोई नई चीज नहीं है क्या कोई नया कानून बना कर हम अचानक फार्मिंग एग्रिमेंट को लागू कर रहे हैं जी नहीं हमारे देश में बर्सों से फार्मिंग एग्रिमेंट की विवस्ता चल रही है एक दो नहीं बल्कि अनेग राज्यों में पहले से फार्मिंग अग्रिमेंट होते रहे हैं। अभी किसी ने मुझे एक अख़बार की रिपोर्ट बेजी आठ मार्च दो होजार उन्नीस की। इसमें पंजाब की कॉंग्रेस सरकार किसानों और एक मल्टिनेशनल कंपनी के बीच आठ सो करोर रुपिये के फार्मिंग अग्रिमेंट का जश्ट मना रही हैं। इसका स्वागत कर रही है। पंजाब के मेरे किसान भाई बेहनों की खेती में जादा से जादा निवेश हो। यह हमारी सरकार के लिए भी खुशी की बात है। साथियों देश में फार्मिंग अग्रिमेंट से जुड़े पहले जो भी तौर तरीके चल रहे थे। उसमें किसानों का बहुत जोखिम था। बहुत रिश्ट था। नए कानून में हमारी सरकार ने फार्मिंग अग्रिमेंट के दोरान किसान को सुरक्षा देने के लिए कानूनी प्रावधान किये। हमने तय किया है कि फार्मिंग अग्रिमेंट में सबसे बड़ा हीत अगर देखा जाएगा तो वो इस किसान का देखा जाएगा। हमने कानूनन तय किया है कि किसान से एग्रिमेंट करने वाला अपनी जिब्मेदारी से भाग नहीं पाएगा जो किसान को उस ने बादा किया होगा। वो sponsor करने वाले को वो भागिदार को उसे पूरा करना ही होगा अगर नए किसान कानून लागू होने के बाद कितने ही उदान सामने आ रहे हैं जहां किसानों ने अपने इलाके में SDM से सिकायत की और सिकायत के कुछी दिन के भीतर किसानों को अपना बकाया मिल गया साथियों फार्मिंग एग्रिमेंट में सिर्फ फसलों या उपज का समझोता होता है जमीन किसान के ही पास रहती हैं एग्रिमेंट और जमीन का कोई लेना देना नहीं है प्राक्रू के दिख आपदा आ जाएं तो भी एग्रिमेंट के अनुसार किसान को पूरे पैसे मिलते हैं नए कानुनों के अनुसार अगर आंचानक याने जो अग्रिमेंट टै हुआ है लेकिन जो स्पॉंसरर है जो भागिदार है जो पुझी लगा रहा है और अचानक मुनाफभा बड़ गया और किसान के contract में तो कम पैसा है लेकि मुनाफ़ बढ़ गया तो इस कानून में ऐसा प्रावदान है कि जो बढ़ा हुआ मुनाफ़ा है किसान को उसमें से भी कुछ हिस्सा देना पड़ेगा साथियों agreement करना है या नहीं करना है ये कोई compulsory नहीं है ये किसान की मर्जी पर है वही किसान चाहेगा तो करेगा नहीं चाहेगा तो नहीं करेगा लेकिन कोई किसान के साथ बेहिमानी न कर दे किसान के भोलपन का फाइदा उठान न ले इसके लिए कानून की विवस्ता की गई है नए कानून में जो सक्ति दिखाई गई है वो स्पोंसर करने वाले के लिए हैं, किसान के लिए नहीं है। किसान अपना फैसलां ले सकता है राज्य सरकारों को मेरा सुजाव है कि आसान भाषा में आसान तरीके से समझ माने वाली farming agreement उसका एक खाका बना करके किसानों को देखे रखना चाहिए ताकि कोई किसान से चीटिंग ना करते हैं